नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका आज के लेक्चर में। आज का लेक्चर अपन ने AMINES का एक रिवीजन लेक्चर रखा है, Mind Map वाला लेक्चर रखा है और AMINES बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। यहां से दो क्वेश्चन बनने की गुंजाइश होती है, एक तो अमीन वाला एलिफेटिक अमीन से और एक एरोमेटिक अमीन यानी कि एनिलीन वाले पार्ट से। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं, समय कम है माल ज्यादा है, समय बर्बाद नहीं करेंगे। आज हमें क्या पढ़ना है, AMINES पूरा का पूरा पढ़ना है, ठीक है। सबसे पहले method of preparation of amine देखेंगे कि अमीन कैसे कैसे बना सकते हैं। बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से चलेंगे, क्वेश्चंस करेंगे और समझ जाएंगे फटाफट से कि अमीन कैसे कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले हम नाइट्रो कंपाउंड के रिडक्शन से, नाइट्रो कंपाउंड के रिडक्शन से अमीन का प्रिपरेशन कर सकते हैं बेटा। नाइट्रो कंपाउंड का रिडक्शन किस किस से करा सकते हैं? लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से करा सकते हो, H2 निकल से करा सकते हो, H2 निकल से करा सकते हो, और इसके अलावा आप मेटल प्लस एसिड ले सकते हो। कोई भी मेटल और एसिड का सोर्स ले लो। मेटल आपको इलेक्ट्रॉन देगा, एसिड आपको H plus देगा, H plus उस इलेक्ट्रॉन को लेके हाइड्रोजन बना लेगा, हाइड्रोजन बना लेगा, ठीक है। तो आप कौन कौन सा मेटल ले सकते हो? टिन मेटल ले सकते हो HCl के साथ, आयरन ले सकते हो HCl के साथ, और आप जिंक ले सकते हो मेरे भैया HCl के साथ। इनमें से कोई भी मेटल और कोई भी एसिड ले लो, टिन HCl ले लो, आयरन HCl ले लो, जिंक HCl ले लो, ये क्या देंगे आपको? इलेक्ट्रॉन्स देंगे मेटल, और आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपको H plus देगा, और H plus और इलेक्ट्रॉन जब बनेगा तो वहां से हाइड्रोजन आएगा, और गेन ऑफ हाइड्रोजन या लॉस ऑफ ऑक्सीजन या फिर लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, इनमें से sorry gain of electron, gain of electron, इनमें से कुछ भी हो रहा हो मेरे भाई तो इसका मतलब क्या हो रहा है? रिडक्शन हो रहा है। क्या हो रहा है? रिडक्शन हो रहा है। तो यहां पे RNO2 जो है ना मेरे भाई, वो किसमें बदल जाएगा? RNH2 में बदल जाएगा। बन गया ना अमीन भैया, मुबारक हो अमीन बना है, मुबारक हो अमीन बना है। शॉर्ट ट्रिक देख लो, ऑक्सीजन हटाओ हाइड्रोजन लगाओ, ऑक्सीजन हटेगा loss of oxygen, gain of hydrogen, क्या हो रहा है? रिडक्शन। कौन कौन कर सकता है? इनमें से कुछ भी। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड कर सकता है, H2 निकल कर सकता है, tin HCl, iron HCl, zinc HCl, इनमें से कुछ भी ले लो, नाइट्रो का रिडक्शन अमीन बना देगा। अब जैसे दो सवाल दे रखे हैं, ये दो सवाल आपको ट्राई करना है, फटाफट से पॉज करके या वीडियो को रोक के ट्राई कर लीजिए ना, पॉज करके वीडियो को रोक के ट्राई कर लीजिए। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है NO2 लिखा हुआ है, तो यहाँ आयरन HCl से ये किसमें बदल जाएगा? हमें पता है ऑक्सीजन हटा के क्या लगाना है? हाइड्रोजन, तो NH2 आ जाएगा। H2 निकल किसमें दिया हुआ है? इथेनॉल में दिया हुआ है, और नाइट्रो और एल्कीन H2 दोनों को रिड्यूस कर देगा, H2 दोनों को रिड्यूस कर देगा तो यहां पर अमीन बन जाएगा और एल्कीन से दो हाइड्रोजन लग जाएंगे। लेकिन लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जो है वो एल्कीन का रिडक्शन नहीं करता, केवल NO2 का करता है, तो NO2 तो NH2 में बदल जाएगा और ये एल्कीन वैसी की वैसी मेंटेन रहेगी। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कौन क्या करता है कौन नहीं करता। तो एल्कीन वैसी की वैसी रहेगी, एल्कीन मेंटेन करनी है, NO2 हटाना है तो आप लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लो, वरना H2 निकल से NH2 बन जाएगा, ठीक है।
दूसरा मेथड है रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल। नाइट्राइल का मतलब साइनाइड, अल्काइल साइनाइड को क्या बोलते हैं दोस्त, नाइट्राइल बोलते हैं। अब यहां पर आप दो तरह से रिडक्शन कर सकते हो, या तो आप टिन प्लस एच सी एल ले लो या एच टू निकल ले लो, एच टू निकल ले लो, टिन एच सी एल ले लो, या लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जिसको एल एच भी बोलते हैं, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लो। इन तीनों में से कोई भी ले रहे हो, इन तीनों में से कोई भी ले रहे हो तो यहां से इस तरह से काट लेना मेरे दोस्त, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, दो hydrogen, R C H two N H two. मैं शॉर्ट ट्रिक भी बता रहा हूं, R C H two N H two आपका अमीन बन जाएगा। मुबारक हो, फिर से वन डिग्री अमीन बना है। साइनाइड की रिडक्शन आपने अगर S N C L two plus H C L के साथ करा दी पहले नंबर पे, और दूसरे नंबर पे एच थ्री ओ प्लस करा दिया, S N C L two H C L और दूसरे नंबर पे H three O plus. S N C L two H C L आपको सिर्फ दो हाइड्रोजन देता है, तो हमने यहाँ चार हाइड्रोजन जोड़े थे, लेकिन दो ही जुड़ पाएंगे। दो जुड़ने के बाद हाइड्रोलिसिस करोगे तो ये बन जाएगा आपका अल्डिहाइड। ये मैंने आपको अल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक वाले चैप्टर में रिवाइज करवाया था। इसको बोलते हैं स्टीफन रिडक्शन। क्या बोलते हैं? स्टीफन रिडक्शन बोलते हैं मेरे भैया, स्टीफन रिडक्शन बोलते हैं, नाम याद होना चाहिए। S N C L two H C L तो स्टीफन रिडक्शन होके अल्डिहाइड बनेगा साइनाइड से, और टिन एच सी एल दे रखा है या एच टू निकल दे रखा है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड दे रखा है, तो सारे पाई बॉन्ड काट दो, हाइड्रोजन जोड़ दो, अमीन बन जाएगा। बिल्कुल शॉर्टकट शॉर्टकट से चल रहे हैं अपन, ठीक है, ज्यादा चोड़ में भी नहीं देखनी चीजें, जहां चोड़ में देखनी होगी वहां चोड़ में बता दूंगा। यहां से आप काटोगे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड आपको क्या दे देगा, C S three C S two N S two. खुद से ट्राई कर लो बेटा, खुद से ट्राई कर लो, वीडियो को रोक ले भैया, हेलो रोक लो। C S three C N tin H C L के साथ क्या बना लेगा, यहां से आमीन बना लेगा, और S N C L two H C L के साथ स्टीफन रिडक्शन होगा, और साइनाइड से क्या बनेगा मेरे दोस्त, अल्डिहाइड बन जाएगा, अल्डिहाइड बन जाएगा। इधर देख ले भले, यहां से जब साइनाइड का रिडक्शन करूंगा तो पहले तो R C H double bond N H बनेगा, फिर उसका हाइड्रोलिसिस करूंगा तो ये प्लस है ये माइनस है, तो O H H O H H, और एक कार्बन पे दो एच हमें अच्छे नहीं लगते, तो वहां से पानी निकल के अल्डिहाइड बन जाता है। ये स्टीफन रिडक्शन की कहानी है, मेरे हिसाब से बात समझ में आ रही होगी। इसी तरह से अमाइड का रिडक्शन करेंगे तो वहां से भी हम अमीन प्राप्त कर सकते हैं, और वो सिर्फ और सिर्फ लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड करता है। जितने रिएजेंट मैं लिख रहा हूं केवल वही यूज हो सकते हैं और कोई यूज नहीं होगा। तो यहां से आपको शॉर्ट ट्रिक यहां लगानी है, यहां से पाई को काट दो, यहां दो हाइड्रोजन जोड़ दो ना, यहां से पाई को काट दो, दो हाइड्रोजन जोड़ दो, और इधर से भी काट दो, दो हाइड्रोजन जोड़ दो। मतलब हमें पानी निकालना है, हमारा जन्म किस लिए हुआ है, पानी निकालने के लिए। तो यहां से क्या बन जाएगा, R C H two N H two amine प्राप्त होगा, क्योंकि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड हमें क्या देता है, एच माइनस, और चार चार हाइड्रोजन देता है, चार चार हाइड्रोजन, अमीन बन जाएगा। अब यहां पर देखो आपके पास अमाइड लिखा हुआ है, फटाफट से इसका रिडक्शन करा दो, फटाफट से रिडक्शन करा दो। तीन क्वेश्चन दे रखे हैं, फटाफट से रिडक्शन करा।
यहां से क्या बनेगा, यहां हाइड्रोजन, यहां हाइड्रोजन, यहां हाइड्रोजन, यहां हाइड्रोजन, क्या बन जाएगा, C S three C S two N H two बन जाएगा। यहां से काटोगे एच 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 एच, यहां से क्या बन जाएगा, P H C S two N H two बन जाएगा। यहां पे काटोगे एच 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 एच, यहां से क्या बन जाएगा, यहां पर ये एन एच टू बन जाएगा। इतना आसान है भैया, इतना आसान है। मेरे हिसाब से बात समझ में आई होगी। ये बिल्कुल शॉर्टकट तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे हिसाब से आपको बात समझ में आ रही होगी। स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट मेथड ऑफ प्रिपरेशन है गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस। कहां कहां से कैसे क्वेश्चन आते हैं वो पूरा बता रहा हूं। गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस में ये है आपका थैलीमाइड। आपको पता है जब बेंजीन पर दो C O O H, C O H ortho पे लगे हो तो उसको बोलते हैं थैलिक एसिड। अगर यहां पर एन एच टू लगा हो तो उसको बोलते हैं थैलीमाइड। और अगर यही, यही एनहाइड्राइड टाइप का बना ले तो ये हो जाता है थैलीमाइड। वो थैलामाइड था, ये थैलीमाइड है, ये होता है आपका थैलीमाइड। थैलीमाइड की रिएक्शन एक्वस के ओ एच, फिर अल्काइल हैलाइड, फिर उसके बाद एन ओ एच। रिएजेंट याद रखने हैं, एक्वस के ओ एच, फिर अल्काइल हैलाइड, फिर एन ओ एच। पता है क्या बनेगा, यहां से बनेगा आर एन एच टू, और पता है क्या बनेगा, यहां पर ये थैलिक एसिड का सॉल्ट रीजनरेट हो जाएगा मेरे भैया, थैलिक एसिड का सॉल्ट रीजनरेट हो जाएगा। बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से चलो, कोई मतलब नहीं है फालतू बातों का। यहां पर इस एच एक्स को निकाल दो भाई, तो यहां एन आर बन जाएगा। और जब वो एन आर बनेगा ना, जब वो एन आर बनेगा, इसी को आप कॉपी पेस्ट कर लीजिए, इसी को आप कॉपी पेस्ट कर लीजिए। जब वो एन आर, या फिर इसी में देख लो, जब वो एन आर बन जाएगा उसके बाद ये प्लस है, ये माइनस है, तो यहाँ ओ एच, यहाँ एच, यहाँ एच, यहाँ ओ एच, इस तरह से हाइड्रोलिसिस कर लेना। तो बचा क्या, आर एन दो एच, आर एन एच टू बच गया। और ये सी ओ एच, सी ओ एच, लेकिन मीडियम कैसा है, बेसिक है, तो वो सी ओ एच किसमें बदल जाएगा, सी ओ माइनस, सी ओ माइनस में। बात समझ में आ रही होगी कि किस तरह से यहां पर अमीन बनता है। अब इसका एक और गहरी बात, शॉर्टकट और गहरी बात दोनों है, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। यहां हेलोजन की जगह क्या लग जाता है, एन एच टू लग जाता है गैब्रियल थैलेमाइड में। हेलोजन की जगह क्या लगता है, एन एच टू लग जाता है। लेकिन ध्यान रहे ये आर जो है आपका C S three one degree two degree होना चाहिए, मतलब एस एन टू रिएक्शन होगी। जो एस एन टू देते हैं केवल वही अल्काइल हैलाइड, जो एस एन टू देते हैं केवल वही अल्काइल हैलाइड यहां पर अमीन बना सकते हैं। और यहां पर सिर्फ और सिर्फ वन डिग्री अमीन बनेगा मेरे भाई। शॉर्टकट फिर से सुन ले, आर एक्स और एन एच, यहां से एच एक्स निकाल दे और यहां से हाइड्रोलिसिस कर दे, पानी से काट दे, तो इधर एच, इधर ओ एच, इधर एच, इधर ओ एच, तो आर एन एच टू बन जाएगा, वन डिग्री अमीन बन जाएगी। लेकिन आर एक्स कौन सा होना चाहिए, जो एस एन टू देने योग्य हो। तो बेस्ट मेथड है वन डिग्री बनाने का, और सिर्फ वन डिग्री अमीन ही बनेगा, और सिर्फ वो अल्काइल हैलाइड देते हैं जो एस एन टू शो करते हैं, केवल वही गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस से अमीन बना सकते हैं। अब आपको बताना है कि इनमें से कौन से अल्काइल हैलाइड जो है वो गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस के द्वारा अमीन दे सकते हैं। तो आपको मैंने बता दिया है कि जो एस एन टू देते हैं केवल वही देते हैं। तो आप फटाफट से बता दीजिए कि एस एन टू कौन देगा। आपको पता है मेरे दोस्त ये वन डिग्री है एस एन टू देगा, ये टू डिग्री एस एन टू देगा, लेकिन ये थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड है एस एन टू नहीं देगा। यहाँ पे आपको पता है कि क्लोरीन का लोन पेयर यहाँ रेजोनेंस में है, यहाँ क्या आएगा, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आएगा, और पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आएगा तो ये एस एन टू नहीं देगा। यहां पर देखोगे तो यहां पर भी ये लोन पेयर इस पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस में है, यहां पर भी पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आता है तो ये भी आपकी एस एन टू नहीं देगा। ये फिर से थ्री डिग्री है, ये भी एस एन टू नहीं देगा। ये अल्काइल फ्लोराइड है, हाई बॉन्ड एनर्जी, बहुत ज्यादा बॉन्ड एनर्जी होती है कार्बन फ्लोरीन की, इसलिए ये भी एस एन टू नहीं देता है, तो यहां से भी अमीन नहीं बन पाएगा। लेकिन ये आपको दे देगा क्योंकि वन डिग्री है, और यहां डेल्टा प्लस भी बहुत ज्यादा है क्योंकि ये एस पी थ्री है, ये एस पी टू है, और एस पी टू क्या लगाएगा, माइनस आई, तो यहां डेल्टा प्लस बढ़ेगा तो अल्काइल हैलाइड बहुत अच्छी एस एन टू देगा। ऐसे ही यहां पर भी डेल्टा प्लस बढ़ेगा क्योंकि ये एस पी टू है, तो यहां पर भी बहुत तगड़ी एस एन टू होगी क्योंकि ये वन डिग्री है और ये भी वन डिग्री है। तो कौन देता है कौन नहीं देता दोनों पता होना चाहिए। इसके बाहर कुछ नहीं पूछ रहा वो आपसे गैब्रियल थैलेमाइड में। स्क्रीनशॉट ले लीजिए भैया, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक तो आपको रिएजेंट याद होने चाहिए, और सबसे इंपॉर्टेंट बात एक्स हटा के कुछ नहीं करना गैब्रियल थैलेमाइड में, आर एक्स में एक्स हटा के एन एच टू लगाना है, लेकिन ध्यान रहे केवल वही देगा जो एस एन टू देने योग्य हो। गहरी बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात ही यही थी, सबसे इंपॉर्टेंट बात यही थी। मेरे हिसाब से बात समझ में आ गई होगी, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर एक और तरीका है जिससे हम लोग अमीन बना सकते हैं, वो है हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। और यहां पे बी आर टू और चार मोल के ओ एच हीट के साथ ये रिएक्शन होती है। ब्रोमीन प्लस चार मोल के ओ एच हीट के साथ ये रिएक्शन होती है। करना कुछ नहीं है, यहां से इस सीओ को एलिमिनेट करना है। सीओ हटाओ और क्या बना दो, आर एन एच टू बना दो। एक कार्बन कम का अमीन बनता है, ध्यान रखना, एक कार्बन कम का अमीन बनता है, इसको बोलते हैं स्टेप डाउन रिएक्शन। एक कार्बन कम का अमीन बनेगा, इसको क्या बोलते हैं, स्टेप डाउन। स्टेप डाउन का मतलब एक कार्बन कम करने के लिए यूज होता है, एक कार्बन कम करने के लिए यूज होता है। अब यहां चार मोल क्यों यूज होते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है, और इसका मैकेनिज्म भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंटरमीडिएट भी पूछ लिया गया है पीवाईक्यू में, इसलिए मैं आपको मैकेनिज्म बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। ये आपके पास अमाइड दे रखा है और आपके पास यहां पर क्या दिया हुआ है, बेसिक मीडियम दिया हुआ है OH माइनस। OH माइनस यहां से H लेगा, कौन सी रिएक्शन करेगा, अब, अब मतलब एसिड बेस। एसिड बेस करने के बाद यहां बनेगा RCONH minus. RCONH minus B R two के पीछे वाले में, यानी कि बी आर टू के एंटी बॉन्डिंग में अटैक करेगा पीछे से, ये बी आर बाहर क्या बन जाएगा, R C O N H B R बन जाएगा। फिर आपको बेसिक मीडियम दिया हुआ है तो OH माइनस यहां से फिर से एसिड बेस करेगा और क्या बनेगा, R C O N minus B R बनेगा।
अब अगर यहां से इस Br को मैं निकाल देता हूं तो ये नाइट्रोजन भिखारी हो जाएगा, और कार्बन पे प्लस तो फिर भी स्टेबल है, लेकिन नाइट्रोजन पे प्लस तो बिल्कुल भी स्टेबल नहीं है। तो इस नाइट्रोजन पे प्लस ना बने उसके लिए एक जुगाड़ लगता है जिसको वुल्फ रीअरेंजमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वुल्फ रीअरेंजमेंट बोलते हैं। होता क्या है उसमें सुनो, ये माइनस यहाँ पे पाई बॉन्ड बनाता है, कार्बन के मैक्सिमम चार बॉन्ड हो सकते हैं, तो ये आर यहां से इस नाइट्रोजन के पास आता है और Br को बाहर निकाल देता है। ये आर इस नाइट्रोजन के पास आता है और Br को बाहर निकाल देता है। अब ध्यान से देखना, आर आया है नाइट्रोजन के पास, ये रहा नाइट्रोजन और यहां आर आया है, और नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बन गया, और कार्बन ऑक्सीजन के बीच में पहले से डबल बॉन्ड था। आर एन सी ओ ये बन गया आपका आइसोसाइनेट, अल्काइल आइसोसाइनेट बन गया। ये आर ग्रुप लगा है, अल्काइल आइसोसाइनेट बन गया। इस अल्काइल साइनो अल्काइल आइसोसाइनेट का हम लोग करेंगे हाइड्रोलिसिस, और हाइड्रोलिसिस किसमें होगा? बेसिक मीडियम में होगा, क्योंकि हमारे पास बेस दिया हुआ है। लेकिन फिर भी यहां से काटेंगे, यहां से काटेंगे, ये प्लस है, ये माइनस है, ये प्लस है और ये माइनस है। प्लस को माइनस दे दो, माइनस को प्लस दे दो। अपने को क्या है, पानी से बॉन्ड को काटना है। ओ एच इधर, एच इधर, माइनस प्लस वाली बात है ना। यहां से आर एन एच टू बन जाएगा, देखो ध्यान से, यहां से क्या बन गया, आर एन एच टू बन गया, और क्या बन गया, सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच और ओ एच बन गया। लेकिन मीडियम हमारा बेसिक है, तो बेसिक मीडियम इन दोनों से एच निकाल लेगा दो मोल, तो यहां से बन जाएगा C O O minus K plus O minus K plus. बात समझ में आ रही होगी। तो दो मोल ओ एच माइनस तो यहां यूज हुए, एक यहां एक यहां, इसलिए चार मोल के ओ एच लिखा हुआ है। तो के ओ एच के कितने मोल लगते हैं, चार। यहां पर इंटरमीडिएट एक तो R C O N H B R बना, एक R C O N minus B R बना। वुल्फ रीअरेंजमेंट बोलते हैं। एक और इंपॉर्टेंट बात, ये पूरा एक इंट्रामोलिकुलर प्रोसेस है, अंदरूनी रूप से चीजें ट्रांसफर हुई है, अंदरूनी रूप से चीजें ट्रांसफर हुई है। और ये जो आर है, अगर इसमें कोई कायरल सेंटर है तो उस कायरल सेंटर का कॉन्फ़िगरेशन चेंज नहीं होता। एक्चुअल में ये पलटी मारता है, ये पलटी मारता है, ऐसे R N double bond C double bond O बन जाता है। ये यूं करके इसकी, भैया दिक्कत तो इसकी है ना, आर की थोड़ी ना है, तकलीफ तो एन को है, उसके ऊपर प्लस बनेगा वो भी खाली होगा, तो उसी को सब कुछ करना पड़ेगा। ये ऐसे पलटी मार जाता है तो आर वैसा का वैसा रहता है और यहां से सीओ एलिमिनेट हो जाता है। बात समझ में आ रही है? तो कॉन्फ़िगरेशन में कोई बदलाव नहीं होगा। मतलब, मतलब यह है कि केवल यहां से सीओ आप उड़ाओगे, जिस तरफ NH2 लिखा है उसी तरफ NH2 रहेगा, जिस तरफ NH2 लिखा है उसी तरफ NH2 रहेगा। ये पूरा इसका मैकेनिज्म है। मेरे हिसाब से बात समझ में आ गई होगी, मेरे हिसाब से बात समझ में आ गई होगी। ये मैकेनिज्म है समझने के लिए था। क्वेश्चन आपको कैसे सॉल्व करना है, सीओ हटाओ आर एन एच टू बनाओ, सीओ हटाओ आर एन एच टू बनाओ, इतनी सी बात करनी है। सीओ हटाओ एन एच टू बनाओ। लेकिन एक चीज ध्यान रहे, ये कैसा प्रोसेस है, इंट्रामोलिकुलर प्रोसेस है, बाहर से कुछ नहीं आ रहा, जो अंदर का माल है।
जो इस अमाइड का माल है वही बस माल है और कोई माल दूसरा नहीं है। एक और इंपॉर्टेंट बात, एक और इंपॉर्टेंट बात इस रिएक्शन में ध्यान से समझना, यहां ये जो हाइड्रोजन आए हैं वो हाइड्रोजन ये वाले नहीं है, कतई नहीं है। आप ये देखो ना, ये आर एन एच टू बनाया है, ये एन एच टू कहां से आए? ये दो हाइड्रोजन रहे, ये दो हाइड्रोजन कहां से आए? बेस से, बेस से, यानी कि ये वाले हाइड्रोजन और ये वाले हाइड्रोजन सेम है। अगर KOH की जगह KOD दिया होता तो यहाँ ड्यूटेरियम आता, KOH की जगह KOD दिया होता तो यहाँ ड्यूटेरियम आता, KOH की जगह KOD दिया होता तो यहाँ ड्यूटेरियम आता। अब कुछ नहीं है, यहां से उड़ा दो, यहां से उड़ाओगे तो क्या बनेगा? P H N H two, क्या बनेगा? पी एच एन एच टू बन जाएगा। KOH दिया ना, H आएगा। अगर D दिया है तो पी एच एन, लेकिन ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन नहीं आएंगे, हाइड्रोजन कौन से आते हैं? KOD वाले, तो एन डी टू बनेगा। ये अंतर है KOH और KOD का। आपको शॉर्ट में रिवीजन करना है ना तो इससे बेस्ट तरीका नहीं है भाई, देख लो। फिर मैंने यहां पर एक कायरल सेंटर वाली बात ले रखी है, तो इसकी पूरी की पूरी शक्ल एज इट इज रहेगी, एच एम ई टी। वैसे तो आपको खुद को ट्राई करना चाहिए, वीडियो को पॉज कर ट्राई करना भैया, खुद से ट्राई कर। मैं क्या बोल रहा हूं, सीओ हटा, जिस तरफ एन एच टू लगा है उसी तरफ लिखेगा, जिस तरफ सी एन एच टू लिखा है ना उसी तरफ एन एच टू आएगा। और ये जो दो हाइड्रोजन है वो ये वाले हाइड्रोजन है, ये दो हाइड्रोजन जो है वो ये वाले हैं। अगर यहां डी दिया होगा तो यहां डी आएगा, इतनी सी बात है। तो यहां पर एन एच टू है और एच है, तो यहां पर एन एच टू आएगा। किस तरफ आएगा? जिस तरफ सी ओ एन एच टू है उसी तरफ एन एच टू आएगा, ध्यान रखना। फिर यहां पे देखो दो अलग अलग अमाइड दे रखे हैं, दो अलग अलग अमाइड दे रखे हैं। यहाँ नाइट्रोजन पंद्रह वाला है, या नाइट्रोजन जो नॉर्मल है वही है, ये आइसोटोपिक नाइट्रोजन है। आपको कुछ नहीं करना, यहां से इसको उड़ाना है, यहां से इसको उड़ाना है, ये उड़ गया, ये उड़ गया, तो यहां बनेगा C S three N H two, लेकिन पंद्रह वाला, और यहां बनेगा P H N H two. मेरे भाई मेरी बात सुन, ये जो नाइट्रोजन था, ये नाइट्रोजन, ये नाइट्रोजन, ये नाइट्रोजन, ये नाइट्रोजन हमेशा आर से जुड़ा हुआ है। देख आर से जुड़ा हुआ नाइट्रोजन है, यानी कि नाइट्रोजन बाहर से नहीं आया है। जो नाइट्रोजन जिस आर का था वो उसी आर का रहेगा, उसी कार्बन का रहेगा, उसी फिनाइल का रहेगा। ये नाइट्रोजन 15 मिथाइल का रहेगा, ये नाइट्रोजन वाला फिनाइल का ही रहेगा। आप फिनाइल के साथ नाइट्रोजन 15 नहीं लगा सकते, इसको बोलते हैं इंट्रामोलिकुलर प्रोसेस। बात समझ में आ रही होगी। केवल हाइड्रोजन जो है वो बेस से आ रहे हैं क्योंकि हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं। ये थोड़ी मोड़ी इंपॉर्टेंट बातें थी, बाकी आप शॉर्ट ट्रिक से कर सकते हो। सीओ हटाओ और आर एन एच टू, जिस तरफ सी ओ एन एच टू लगा उसी तरफ एन एच टू लगेगा। मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। ये तीन एग्जाम्पल आपकी जिंदगी बना देंगे, इसके ऊपर कुछ नहीं आएगा आपके, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
आगे चलते हैं, एक और तरीका है method of preparation of amine का, वो है अमोनोलाइसिस ऑफ अल्काइल हैलाइड, यानी कि अल्काइल हैलाइड के बॉन्ड को अमोनिया से तोड़ना है। अल्काइल हैलाइड के बॉन्ड को अमोनिया से तोड़ना है, अल्काइल हैलाइड के बॉन्ड को अमोनिया से तोड़ना है। ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, इस अमोनिया को मैं ऐसे लिख रहा हूं एन एच टू और यहाँ पे हाइड्रोजन। चलेगा क्या भाई, चलेगा क्या, चलेगा क्या? बिल्कुल चलेगा। यहां से एच एक्स को निकाल दे, यहां पे क्या बन जाएगा, आर एन एच टू बन जाएगा। उस आर एन एच टू को भी मैं ऐसे लिख रहा हूं, मेरे हिसाब से बात समझ रहा होगा। आर एन एच टू को भी मैं ऐसे लिख रहा हूं, आर एन एच टू को भी मैं ऐसे लिख रहा हूं। क्यों लिख रहा हूं पता है? क्योंकि अगला एच एक्स यहां से निकलेगा, अगला एच एक्स यहां से निकलेगा। मतलब आप अल्काइल हैलाइड की अमोनिया से रिएक्शन कराओगे तो आपको क्या मिला, वन डिग्री अमीन। फिर वापस अल्काइल हैलाइड से अमीन की रिएक्शन कराओगे तो आपको क्या मिलेगा, बोल ही नहीं रहे, अरे सॉरी बोलोगे कैसे, सॉरी है ना, तो आपको क्या मिलेगा, two degree amine, H N R R, यहां से आर लग जाएगा, एच एक्स बाहर निकल गया। फिर आप यहां से एच एक्स निकालोगे तो आपको क्या मिलेगा, R N R R, three degree मिल जाएगा। ये क्या है आपका टू डिग्री अमीन, ये आपका थ्री डिग्री अमीन है। और अगर आपने फिर से अल्काइल हैलाइड से रिएक्शन करा दी तो नाइट्रोजन का लोन पेयर अवेलेबल है, वो यहाँ पे पीछे अटैक करेगा, एक्स बाहर। हाँ समझना, ये सारी रिएक्शन कौन सी है, एस एन टू है। ये नाइट्रोजन का लोन पेयर ऐसे पीछे से अटैक करता है, एस एन टू रिएक्शन है। लेकिन मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूँ, ये सब एस एन टू से चल रहा है। तो यहाँ क्या बन जाएगा, R N R R R और प्लस ये बन गया आपका क्वाटनरी अमोनियम सॉल्ट। ये क्या बन गया, क्वाटनरी अमोनियम सॉल्ट बन गया, क्वाटनरी अमोनियम सॉल्ट बन गया। अगर मान लो, अगर मान लो मुझे अमोनिया से क्वाटनरी अमोनियम सॉल्ट बनाना था तो पहले तो तीन एच हटा के तीन आर लगाने पड़ते, फिर एक लोन पेयर हटा के आर लगाना पड़ता। यानी कि अमोनिया से क्वाटनरी अमोनियम सॉल्ट तक पहुंचने के लिए कितने अल्काइल हैलाइड इस्तेमाल होंगे, चार। लेकिन अगर मुझे वन डिग्री अमीन से करना होता तो एक आर तो लगा लगाया मिला है, केवल दो हाइड्रोजन एक लोन पेयर हटाने तो तीन आर, तीन आर एक्स से काम चल जाता। टू डिग्री अमीन से करता तो दो आर लगे लगाए मिले, दो और लगाने तो एक हाइड्रोजन एक लोन पेयर जाएगा, तीन आर लगे लगाए मिले एक से काम चल जाएगा। अगर आपको किसी नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड को क्वाटनरी अमोनियम सॉल्ट में बदलना है तो आपको किससे रिप्लेस करना पड़ता है आर को, लोन पेयर और हाइड्रोजन। कितने लोन पेयर और कितने हाइड्रोजन है उस बात पे अल्काइल हैलाइड के मोल्स डिपेंड करते हैं। तो number of alkyl halide consume to prepare quaternary ammonium salt, quaternary ammonium salt को प्रिपेयर करने के लिए कितने मोल अल्काइल हैलाइड लगेंगे वो किस बात पे डिपेंड करेगा कि लोन पेयर नाइट्रोजन पे कितने हैं और हाइड्रोजन कितने हैं। जितने हाइड्रोजन जितने लोन पेयर उतने आर लगा दो, जितने हाइड्रोजन जितने लोन पेयर उतने आर। अब तीन हाइड्रोजन एक लोन पेयर था भाई, चार लगाए ना, यहाँ पे दो हाइड्रोजन एक लोन पेयर था, तीन लगाए ना, तो समझ गया होगा बात। वही है, how many moles of R X convert following amines into quaternary ammonium salt. फटाफट से चार एग्जांपल दिए हुए हैं, आपको बताना है कितने मोल अल्काइल हैलाइड लगेंगे। अरे कर लीजिए, फटाफट कर लीजिए भैया, भैया खुद से कर लो, अरे खुद से कर लो भैया, खुद से कर लो। आओ।
यहां पर देखो एक तो लोन पेयर है, दो हाइड्रोजन है, कितने मोल लगेंगे? तीन मोल से काम चल जाएगा, दो हाइड्रोजन की जगह दो आर और एक लोन पेयर की जगह एक आर। यहां पर देखो एक लोन पेयर एक हाइड्रोजन है, तो कितने मोल लगेंगे? दो मोल लगेंगे। यहां पर तो केवल एक लोन पेयर ही है, यहां मिथाइल है, इथाइल इथाइल है, तो केवल एक मोल से काम चले जाएगा। और यहाँ पर एक लोन पेयर है, एक हाइड्रोजन है, तो कितने मोल लगेंगे? दो मोल अल्काइल हैलाइड लगेंगे। मेरे हिसाब से बात समझ में आ गई होगी कि अगर आपसे कोई पूछ ले क्वाटनरी अमोनियम सॉल्ट बनाने के लिए इस अमीन में कितने नंबर ऑफ आरएक्स इस्तेमाल होंगे, तो ऐसे कर लोगे। ये आपका method of preparation of amine था मेरे दोस्त, this is your method of preparation of amine. आओ एक बार फिर से रिवाइज कर ले, ये है Mind Map, फिर से रिवाइज कर ले। अगर मान लो मुझे इस तरह का अमीन बनाना है R N H two, R N O two से कैसे बना सकता हूं? बहुत सारे तरीके बताए थे। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ले लो sir, sir H two nickel ले लो इथेनॉल में sir, sir metal plus acid ले लो। मेटल प्लस एसिड में आप क्या क्या ले सकते थे? टिन प्लस एच सी एल ले लो, जिंक एच सी एल ले लो, या फिर आयरन एच सी एल ले लो, इनमें से कुछ भी ले लो सर, ये आपको आर एन एच टू दे देंगे, आपको वन डिग्री अमीन दे देंगे। अल्काइल हैलाइड की किससे रिएक्शन कराऊं कि R, R N H two बन जाए? सर अमोनिया से करा दो। और आर एक्स सर एक इक्विवेलेंट रखना, अल्काइल हैलाइड एक इक्विवेलेंट रखोगे तो यहाँ पे हाइड्रोजन की जगह आर एन एच टू आ जाएगा। R C O N H two से आर एन एच टू बनाना है तो सीओ हटाना पड़ेगा, और सीओ किसमें हटाया था? B R two plus four K H में। हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन, डिग्रेड किया है एक कार्बन को, ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन, ब्रोमोअमाइड बना के उसमें से सीओ निकाला है, ये हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन है। गैब्रियल थैलेमाइड, तो उसमें पहले एक्वस के ओएच डालेगा, फिर सेकंड नंबर पे अल्काइल हैलाइड डालेगा, फिर तीसरे नंबर पे फिर से बेस डालेगा, तब तब जाके तेरा आर एन एच टू बनेगा। और शॉर्ट ट्रिक तेरे को पता है कि ये गेम आर एक्स का है, यहाँ ये आर एक्स एस एन टू देने योग्य होना चाहिए, हेलोजन हटाओ एन एच टू लगाओ, एस एन टू देने योग्य होना चाहिए हमारा आर एक्स। यहाँ गेम किसका है कि ये आर एक्स जो है वो कैसा होना चाहिए, एस एन टू वाला, एस एन टू देने वाला होना चाहिए, दैट्स इट, इतनी सी बात है। ये आर एन एच टू की पूरी मेथड ऑफ प्रिपरेशन होगी। अगर R C S two N H two बनाना है, कुछ मेथड अलग टाइप के हैं, तो यहां से जैसे हाइड्रोजन हाइड्रोजन लिखना पड़ेंगे। कौन कौन कर सकता है ये काम? Lithium aluminium hydride, H two nickel भी कर सकता है ये काम, और ये काम टिन एच सी एल भी कर सकता है। इन तीनों में से कुछ भी ले ले, R C H two N H two बन जाएगा। अमाइड से ये बनाना है, अमाइड से एक कार्बन कम का बनाना है तो ये लेगा, कार्बन मेंटेन कम मेंटेन करके रखने हैं तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड डाल देना, यहां से हाइड्रोजन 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 हाइड्रोजन, ये है आपका Mind Map पूरा। वो छह की छह रिएक्शन एक साथ आ गई, चार ये रही, दो ये रही, छह की छह रिएक्शन आ गई। हाँ समझ में आ रही है? ये method of preparation of amine खत्म। स्क्रीनशॉट ले ले फटाफट से।
अब next chemical property of amine, उसमें बेसिक स्ट्रेंथ जो हम ऑलरेडी जीओसी में बहुत चौड़ में पढ़ चुके हैं, Mind Map के अंदर जीओसी में बहुत मतलब कंप्लीट चैप्टर करा था अपन ने, उसमें बहुत चौड़ में अपन बेसिक स्ट्रेंथ देख चुके हैं। फिर भी एक बार रिवीजन मार लेते हैं, एक बार रिवीजन मार लेते हैं। कोई भी अच्छा बेस कब होगा? जब वो जल्दी इलेक्ट्रॉन देगा। जितनी जल्दी इलेक्ट्रॉन देगा वो उतना अच्छा बेस होगा। और कोई जल्दी इलेक्ट्रॉन कब देगा? जब इलेक्ट्रॉन को रख के तकलीफ में होगा, इलेक्ट्रॉन को रख के अनस्टेबल फील करेगा। जितना ज्यादा कंपाउंड इलेक्ट्रॉन को रख के अनस्टेबल फील करेगा उतनी जल्दी इलेक्ट्रॉन देगा मेरे दोस्त। तो more is the instability due to electron, more will be basic strength. यही आपका बेसिक स्ट्रेंथ का कंसेप्ट है और कुछ है ही नहीं। तो concept number one, basic strength is inversely proportional to electronegativity होती है। अगर मैं सेम पीरियड की बात करूं, सेम पीरियड की बात करूं तो basic strength is inversely proportional to electronegativity, ये फंडा लगाना है। एक एग्जांपल लगा हुआ है, आप बता दो फटाफट से किसकी बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। फटाफट से पोस्ट करके, पोस्ट, पोस्ट। आपको पता है कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे नेगेटिव चार्ज स्टेबल होता है और हमें स्टेबल पसंद नहीं है क्योंकि स्टेबल होगा तो देगा ही क्यों, हमें तो चाहिए अनस्टेबल। तो फ्लोरीन पे माइनस स्टेबल है तो बेसिक स्ट्रेंथ किसकी ज्यादा होगी? Carbon minus, nitrogen minus, oxygen minus, fluorine minus. Concept number two, basic strength is inversely proportional to size. अगर मैं सेम ग्रुप की बात करूं, सेम ग्रुप की बात करूं, ऊपर से नीचे जा रहा हूं, साइज देखूंगा, साइज देखूंगा। हमें क्या देखना है, कौन इलेक्ट्रॉन को रख के अनस्टेबल फील कर रहा है। मैं भाई तेरे से एक चीज बोल रहा हूं, सुनना। तेरे घर में दस मेहमान आए, तू उनको किचन में सुला रहा है, दस मेहमान आए उनको हॉल में सुला रहा है, कौन कंफर्टेबली सोएँगे? हॉल वाले। किचन वाले भी सो सकते हैं, वो उन पर डिपेंड करता है कि कौन सो रहे हैं। <laughs> मतलब मजाक है। तो किचन वाले अनकंफर्टेबल रहेंगे तो वो तेरे घर से जल्दी चले जाएँगे, हॉल वाले आराम से रुक के जाएँगे, बढ़िया मेहमान नवाजी हो रही है। मतलब साइज बड़ा है तो इलेक्ट्रॉन आराम से पड़ा है, स्टेबल है। साइज छोटा है, कंजस्टेड पड़ा है, रिपल्सन आ रहा है अंदर इलेक्ट्रॉन में, दिक्कत है, तकलीफ है, परेशानी है, चिड़चिड़ापन है, दुख है, भय है। तो उस समय पे जितना ज्यादा अनस्टेबल उतनी ज्यादा बेसिक स्ट्रेंथ। तो फ्लोरीन का साइज छोटा होता है तो बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर ये होगा। आयोडीन का साइज बड़ा है, उसमें इलेक्ट्रॉन डिस्पर्स पड़ा है, स्टेबल होगा। फ्लोरीन में अनस्टेबल होगा तो जल्दी फ्लोराइड देगा। बात समझ में आ रही है? तीसरा कॉन्सेप्ट है basic strength is directly proportional to negative charge. जितना ज्यादा नेगेटिव चार्ज होगा मेरे भैया उतनी ज्यादा बेसिक स्ट्रेंथ होगी। तो एक बात बता मेरे को भाई, कोई भी कंपाउंड न्यूट्रल होना चाहता है कि नहीं होना चाहता? कौन अपने ऊपर चार्ज लेना चाहता है भाई? अपन अगर फुल दबा के खा लें, इधर इधर पनीर भर रहा है, इधर रसगुल्ले भर रहे हैं, यहां से गुलाब जामुन दिख रहा है दांतों के बीच में से और नाकों में से दालें बह रही है, ऐसी सिचुएशन में क्या और खा पाओगे? नहीं, अनस्टेबल फील करोगे, निकालने का मन करेगा।
कहीं से भी निकालो लेकिन निकालना पड़ेगा, तब जाके स्टेबिलिटी आएगी। तो जितना ज्यादा नेगेटिव चार्ज होगा उतना ही तड़प होगी, उतना ही ज्यादा अनस्टेबल फील करेगा, क्योंकि कोई भी मॉलिक्यूल न्यूट्रल बनना चाहता है तो कौन है जल्दी देगा, जितना ज्यादा नेगेटिव चार्ज उतना ज्यादा रिपल्सन वो जल्दी देगा। तो N three minus, N H two minus, N H two minus ammonia. मेरे हिसाब से बात समझ में आ रही होगी। और कॉन्सेप्ट नंबर चार क्या है, basic strength directly proportional to electron donation tendency. जितनी ज्यादा इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी होगी, चाहत होगी, उतनी ज्यादा बेसिक स्ट्रेंथ। इलेक्ट्रॉन देने की चाहत कब होगी, जब इलेक्ट्रॉन होंगे, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी। और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कब ज्यादा होगी, जब ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप कम से कम इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे हों। डोनेटिंग कौन से होते हैं, plus M plus H plus I, और विड्रॉइंग कौन से होते हैं, minus M minus H minus I. मतलब कंपाउंड में जितने ज्यादा plus M plus H plus I होंगे उतनी जल्दी इलेक्ट्रॉन देगा। बात समझ में आ रही होगी। ये कुछ क्वेश्चन है, खुद से कर ले भैया, कंपेयर बेसिक स्ट्रेंथ खुद से कर लो पोज करके। यहां देखो, यहां नाइट्रोजन का लोन पेयर है, ये sp3 है, ये नाइट्रोजन का लोन पेयर है, एक पाई बॉन्ड आ रहा है sp2 है, यहाँ नाइट्रोजन का लोन पेयर है, दो पाई बॉन्ड आ रहे हैं, तो sp हाइब्रिडाइजेशन है। और sp3 sp2 sp में sp की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी sp2 से ज्यादा होती है, sp2 की sp3 से ज्यादा होती है। और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे लोन पेयर या इलेक्ट्रॉन कैसा फील करता है, स्टेबल फील करता है। तो देने की चाहत किसकी ज्यादा होगी बेटा, A greater than B greater than C. अब यहां पर देखो, नाइट्रोजन का लोन पेयर, नाइट्रोजन का लोन पेयर, नाइट्रोजन का लोन पेयर, तीनों sp3 है, लेकिन यहाँ पीछे प्लस आई लगा है, पीछे माइनस आई लगा है और पीछे भयंकर माइनस आई लगा है। और अगर माइनस आई लगाओगे तो देने की चाहत कम हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं, इलेक्ट्रॉन चूस रहे हैं, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगेंगे उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी, मतलब उतनी ज्यादा देने की चाहत बढ़ेगी। तो A greater than B greater than C. यहां पे देख, ये नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहा है, जबकि ये यहीं पड़ा है, मतलब ये कैसा है, लोकलाइज्ड है, ये कैसा है, डीलोकलाइज है। 25 साल बाद आएंगे तब भी ये लोकलाइज रहेगा, दुखी मन से यहीं पड़ा रहेगा, लेकिन ये मस्त घूम रहा है। घूमने की वजह से इस नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 हो जाता है और इसका sp3 रहता है, और sp2 और sp3 में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव sp2 है और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे इलेक्ट्रॉन देने की चाहत कम होती है, इसलिए बी ग्रेटर देन ए यहाँ पर बेसिक स्ट्रेंथ आएगी। जो मैं सवाल करा रहा हूं उनके आने के चांसेस फुल हैं, ध्यान रखना। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे देखो, ये दो क्वेश्चन भी बहुत फेमस क्वेश्चन है, फटाफट से आप पोस्ट करके इसको ट्राई करिए। मेरे दोस्त यहां पर देख, इस नाइट्रोजन के बारे में तेरा ख्याल ये होगा कि सर ये तो डीलोकलाइज्ड है, इस नाइट्रोजन के बारे में ख्याल ये होगा कि डीलोकलाइज्ड है, लेकिन इस नाइट्रोजन का लोन पेयर सुनना, जब एक एटम पे पाई बॉन्ड और लोन पेयर दोनों आते हैं तो सिर्फ पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज होते हैं। ये कैसा हो जाएगा, लोकलाइज्ड हो जाएगा, और ये तो बेचारा वैसे ही लोकलाइज्ड है क्योंकि कोई कॉन्जुगेशन है ही नहीं। ये है आपका sp3, लेकिन ये sp2 है क्योंकि यहाँ पाई बॉन्ड आ रहा है, और ये डीलोकलाइज होने की वजह से sp2 है, ये भी sp2 है। अब ये डीलोकलाइज होके एरोमेटिसिटी में पार्टिसिपेट कर रहा है भाई, ये सिर्फ डीलोकलाइज नहीं है, ये एरो में जा रहा है और ये सिर्फ रेजो में जा रहा है, और रेजो और एरो में एरो बड़ा फैक्टर है स्टेबिलिटी का, और मुझे तो स्टेबल चाहिए ही नहीं, मुझे तो अनस्टेबल चाहिए। सबसे ज्यादा दुखी कौन है? सबसे ज्यादा दुखी है डी, फिर लोकलाइज में सी। अब ए और बी में ये सिर्फ रेजोनेंस कर रहा है, ये एरोमेटिसिटी में जा रहा है, इसके इलेक्ट्रॉन दे दिए ना तो एरोमेटिसिटी खराब होगी, इसके दे दिए रेजोनेंस खराब होगा। बात समझ में आ रही है? तो डी सी ए बी ये आपका बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर है, डी फिर सी फिर ए और फिर बी। मेरे हिसाब से बात समझ में आ रही होगी। इसको कहते हैं दोस्त ग्वानिडीन, इसको क्या कहते हैं? ग्वानिडीन, और इसको कहते हैं एमिडीन। ये है आपका ग्वानिडीन, ये है आपका एमिडीन। पहली बात तो ये देखो कि इस नाइट्रोजन में तीन जगह पे लोन पेयर है, लेकिन ये लोन पेयर जा रहा है डीलोकलाइजेशन में, लेकिन ये लोन पेयर यहीं पे है, ये कैसा है? लोका है, लोकलाइज्ड है, और ये डीलोकलाइज्ड है। इन दोनों में ज्यादा बेसिक कौन होगा? ऊपर वाली साइड बेसिक होगी। और ये NH2 इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इसका क्या लग रहा है? प्लस एम, इसका भी क्या लग रहा है? प्लस एम लग रहा है। जबकि यहां पर जो साइट है उसमें इसका प्लस आई लग रहा है और इसका प्लस एम लग रहा है। जितने ज्यादा plus M plus H plus I group लगेंगे उतनी ज्यादा इलेक्ट्रॉन देने, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी, इलेक्ट्रॉन टेंडेंसी बढ़ेगी तो इलेक्ट्रॉन डोनेशन टेंडेंसी बढ़ेगी, इसलिए ए बी से ज्यादा बेसिक होता है। एक और बात, ग्वानिडीन जो है वो मोस्ट बेसिक, बहुत इंपॉर्टेंट गहरी बात है, most basic nitrogen containing base है मेरे भाई, most basic nitrogen containing base, most basic nitrogen containing organic base है ये ग्वानिडीन। सबसे आगे आएगा, इससे भी आगे आएगा guanidine. Basic strength of aliphatic amine, तीन ऑर्डर हैं याद करने हैं, तीन ऑर्डर हैं याद करने हैं। पहला गैसियस फेज में आपको पता है जितने ज्यादा प्लस आई लगेंगे उतनी ज्यादा बेसिक स्ट्रेंथ, तो तीन प्लस आई, दो प्लस आई, एक प्लस आई और कुछ भी नहीं, तो three degree greater than two degree greater than one degree greater than ammonia, ये बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर हो जाएगा। किससे निकाला? प्लस आई से निकाला। लेकिन एक्वस फेज में लफड़ा है और दो इंपॉर्टेंट ऑर्डर हमें याद करना है मिथाइल और इथाइल का। मिथाइल में ऑर्डर निकल के आता है दो सौ तेरह, इथाइल में दो सौ इकतीस। छोटा मिथाइल, मिथाइल छोटा होता है तो छोटे के लिए छोटा नंबर, इथाइल बड़ा होता है बड़े के लिए बड़ा नंबर। दो सौ तेरह क्या है? Two degree, one degree, three degree. दो सौ इकतीस क्या है? Two degree, three degree, one degree. तो दो सौ तेरह, दो सौ इकतीस, टू डिग्री अमीन, फिर वन डिग्री अमीन, फिर थ्री डिग्री अमीन, फिर ammonia, two degree amine, three degree amine, one degree amine, फिर अमोनिया। इसमें कभी तो इंडक्टिव और एक्वस फेज है तो कभी हाइड्रोजन बॉन्डिंग, दोनों डोमिनेट करता है, इसलिए ये दो ऑर्डर याद रखने हैं, छोटे के लिए छोटा नंबर, बड़े के लिए बड़ा नंबर। स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से, स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
अगली रिएक्शन देखो, अपन ने केमिकल प्रॉपर्टी चालू कर दी है, केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ अमीन पढ़ रहे हैं, जिसमें हम अल्काइलेशन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। याद है अमोनोलाइसिस ऑफ अल्काइल हैलाइड, अल्काइल हैलाइड क्या अभी रिएक्शन आप है ना उससे कराओ अमोनिया से, तो वन डिग्री अमीन बनेगा, फिर उसकी रिएक्शन अल्काइल हैलाइड से वापस कराओगे टू डिग्री अमीन बनेगा, फिर थ्री डिग्री अमीन। तो वही तो अल्काइलेशन केमिकल प्रॉपर्टी भी हो गई ना, कि हम वन डिग्री अमीन से टू डिग्री भी बना सकते हैं, टू डिग्री से थ्री डिग्री अमीन भी बना सकते हैं। बात समझ में आ रही है? नेक्स्ट असाइलेशन, असाइलेशन देखो ये क्या दिया हुआ है, आपका अमीन दिया हुआ है, हमें क्या जोड़ना है, असाइल ग्रुप जोड़ना है। क्या जोड़ना है, असाइल ग्रुप। असाइल मतलब C S three C O group को जोड़ना है। कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना, ध्यान से सुनना, शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं। यहां से आर एन एच और यहां पर आपका जो भी दिया हो, जैसे मान लो C S three C O दिया हुआ है, C L C O C S three, यहां से तेरे को एच सी एल को बाहर निकालना है, R N H C O C S three बन जाएगा, R N H C O C S three बन जाएगा। ये शॉर्ट ट्रिक है। अब इस सी एल की जगह कुछ भी हो सकता है, जैसे यहां से सी एल, यहां से एच निकाल, तो क्या बन जाएगा, R N H C O C S three. तो हमने हाइड्रोजन हटा के क्या लगा दिया, एसिटाइल ग्रुप लगा दिया, असाइलेशन हो गया। एच हटा के क्या लगाऊंगा, ये पूरा ग्रुप, ये पूरा ग्रुप हटा दूंगा यहां से, जैसे सी एल था ना, सी एल की जगह पूरा ग्रुप हटा देंगे, है ना, तो क्या बन जाएगा, R N H C O C S three बन जाएगा, R N H C O C S three बन जाएगा। इसको आप ऐसे भी काट सकते हो कि यहाँ से एच, यहाँ से N H R, N H R और ये एच, तो यहाँ से R N H C O C S three बन जाएगा। उसी तरह से यहाँ से सी एल, यहाँ से एच निकालोगे तो ये क्या बन जाएगा, R N H C O P H बन जाएगा। यहां पर आपने क्या किया, असाइलेशन किया है, इसमें भी C O C S three acyl group जोड़ा है, यहां पर भी C O C S three acyl group जोड़ा है, लेकिन यहां पे आपने बेंजोइलेशन किया है। क्या किया है, बेंजोइलेशन किया है। ये क्या है बेटा, बेंजोइलेशन है। ये क्या है, बेंजोइलेशन है। और बेंजोइलेशन होने की वजह से इस रिएक्शन का नाम भी है, इसको बोलते हैं छुट्टन बामन, शॉर्टन बामन रिएक्शन बोलते हैं इसको बेटा, शॉर्टन बामन रिएक्शन बोलते हैं। जब हम अमीन का क्या करते हैं, बेंजोइलेशन, एच हटा के क्या लगाते हैं, बेंजोइल ग्रुप लगाते हैं, तो उसको बेंजोइलेशन। अरे कुछ ना करना, एच सी एल निकालना है, यहां से अपन ने ये C S three C O H निकाला है, किसी बात समझ में नहीं आ रही, यहाँ प्लस या माइनस, और अमीन में करेगा तो यह माइनस और एच पे प्लस, तो प्लस को माइनस से माइनस को प्लस से जोड़ दे। यहाँ पे देख ये प्लस है ये माइनस है, और अगर इसको लिखेगा तो इसको ऐसे मत लिख, इसको ऐसे लिख दे एच करके, यहाँ माइनस यहाँ प्लस कर ले, तो माइनस को प्लस से जोड़ दे, प्लस को माइनस से जोड़ दे, इतनी सी बात है, किसी बात समझ में ना आ रही, ठीक है। तो ये असाइलेशन था। अब आप यहाँ पे देखो, आपने एक हाइड्रोजन हटाया है, उसकी जगह सी ओ सी एस थ्री लगाया है। ध्यान से सुनना, यही काम आप अल्कोहल में भी कर सकते थे, हाइड्रोजन हटाते और यहां से ये C S three C O लगाते, हाइड्रोजन हटाते यहां से सी एस थ्री सी ओ लगाते। अब इससे फायदा क्या है, जितने भी एन एच टू ग्रुप या ओ एच ग्रुप किसी कंपाउंड में मौजूद होंगे तो हम उसकी काउंटिंग कर सकते हैं, क्योंकि हर एन एच टू ग्रुप में हाइड्रोजन हटके क्या लग जाएगा, सी ओ सी एस थ्री।
हर NH2 group में हाइड्रोजन हट के क्या लग जाएगा, COCH3। और जो हमें दिया है और जो बन रहा है उसमें 42 मॉलिक्यूलर वेट का डिफरेंस आएगा। पता है कैसे? हटाया है उसके जगह COCH3 आया है, क्या आया? COCH3। C का मतलब कितना, 12, और एक और C आया तो 12, और एक ऑक्सीजन आया 16, और तीन हाइड्रोजन आए हैं, ये तो जोड़ा है और एक हाइड्रोजन निकाला है माइनस वन, तो 24 और 16, 24 और 16 40, 43 माइनस एक बयालीस। एक NH2 या एक OH की जगह पर 42 का डिफरेंस आया। कितने का डिफरेंस आया? 42 का। यानी कि दो NH2 होते हैं तो कितने का आता? 42 इंटू टू, तीन NH2 होते तो 42 इंटू थ्री, चार NH2 42 into four, ऐसे आ जाता। बात समझ में आ रही है? तो नंबर ऑफ OH या नंबर ऑफ NH2 group आपको किसी कंपाउंड में निकालने हैं तो उसका एसिटाइलेशन करा दो। क्या करा दो? एसिटाइलेशन। कितने का फर्क आएगा? 42 का। जो प्रोडक्ट का मॉलिक्यूलर वेट होगा और जो रिएक्टेंट का मॉलिक्यूलर वेट होगा उसको 42 से डिवाइड कर दो 42 से, तो नंबर निकल के आ जाएगा कितने OH कितने NH2। उतनी बारी तो COCH3 लगा होगा ना। जैसे मान लो एक कंपाउंड ए दे रखा है, उसका एसिटाइलेशन कराया, बी बना, और बी का मॉलिक्यूलर वेट दिया है, ए का मॉलिक्यूलर वेट प्लस 210, तो हमें बताना है कि NH2 group A में कितने हैं। कैसे बताएंगे? एक बार खुद से कर लेना भाई, खुद से कर ले। तो नंबर ऑफ NH2 निकालने हैं, तो प्रोडक्ट का मॉलिक्यूलर वेट कितना है? मॉलिक्यूलर वेट ए प्लस 210, ये तो प्रोडक्ट का है, माइनस रिएक्टेंट का कितना है? Molecular weight A divide by कितने से करना है? 42। तो ए से ए कट गया, 210 डिवाइड बाय 42, इसको काटेगा ना तो ये 5 बार कट जाएगा। इसका मतलब कितने NH2 group A में थे? 5 थे। ये इस रिएक्शन का फायदा है, ये इस रिएक्शन का फायदा है। मेरे हिसाब से बात समझ में आई होगी, ये केमिकल प्रॉपर्टी समझ में आई होगी, एसिटाइलेशन वाली बात समझ में आ गई होगी। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब कुछ टेस्ट है अमीन के, तीन इंपॉर्टेंट टेस्ट है। पहला टेस्ट है कार्बाइल अमीन टेस्ट, दूसरा टेस्ट है नाइट्रस एसिड टेस्ट, तीसरा टेस्ट है Hinsberg test. Carbyl amine test केवल 1 डिग्री अमीन देते हैं, 2 डिग्री 3 डिग्री नहीं देते, तो हम 2 डिग्री 3 डिग्री में से 1 डिग्री वाला माल अलग कर सकते हैं। Nitrous acid test 1 degree 2 degree 3 degree को डिफरेंशिएट करने का काम करते हैं। हिंसबर्ग भी 1 डिग्री 2 डिग्री 3 डिग्री को डिफरेंशिएट करने का काम करते हैं। करते क्या है वो बता रहा हूं, सुनो। सबसे पहले हम कार्बाइल अमीन टेस्ट देखते हैं। Given by 1 degree amine, R N H two की reaction chloroform basic medium K O H heat करेंगे, R N H two chloroform basic medium heat करेंगे, याद होनी चाहिए रिएक्शन। और यहां से हमें आइसोसाइनाइड मिलेगा जिसकी फाउल स्मेल, बदबूदार स्मेल आती है। हम्म, नाक बंद कर लो, नाक बंद कर लो, बेकार स्मेल आ रही है, नाक बंद कर लो। क्यों ये सिर्फ 1 डिग्री अमीन देते हैं? क्योंकि इस तरह से जुड़ता है आर एन एच टू और सी एस सी एल थ्री में से सी सी एल टू बनता है। तो यहां पर हम यहां से HCl और यहां से HCl निकालते हैं, तब जाके यहां पर तीन बॉन्ड बन पाते हैं नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में। एक बॉन्ड यहां से, एक बॉन्ड यहां से, एक पहले से बना हुआ है। अगर मान लो एक भी एच कम हुआ, यहाँ पे आर होता तो वो निकलता ही नहीं, तो केवल ये वन डिग्री अमीन दे पाता है तो बदबू आती है, टू डिग्री थ्री डिग्री में बदबू नहीं आती। अब कौन आइसोसाइनाइड टेस्ट, ये आइसोसाइनाइड बना है तो आइसोसाइनाइड टेस्ट भी बोलते हैं, कार्बाइल अमीन टेस्ट भी बोलते हैं। कौन देगा आइसोसाइनाइड टेस्ट, कौन देगा कार्बाइल अमीन, जल्दी से बता दो, कौन आइसोसाइनाइड कौन कार्बाइल अमीन देगा। मैं फटाफट बता देना कौन वन डिग्री अमीन है, ना देखना था। नाइट्रोजन से कितने कार्बन जुड़े हैं उस बात पे डिग्री ऑफ अमीन डिपेंड करती है। नाइट्रोजन से एक कार्बन वन डिग्री, नाइट्रोजन से दो कार्बन टू डिग्री, नाइट्रोजन से तीन कार्बन थ्री डिग्री। कौन कौन देगा? तो ये वन डिग्री है, ये वन डिग्री है, ये वन डिग्री अमीन है, मतलब एरोमेटिक अमीन भी देते हैं, हमें तो दो हाइड्रोजन चाहिए। ये टू डिग्री है नहीं देगा, थ्री डिग्री नहीं देगा, टू डिग्री नहीं देगा, ये टू डिग्री है, ये थ्री डिग्री है और ये टू डिग्री है। केवल वन डिग्री अमीन देते हैं क्योंकि वहां से फाउल स्मेल आ सकती है। फिर नाइट्रस एसिड टेस्ट की बात करते हैं। वन डिग्री अमीन की एच एन ओ टू मतलब नाइट्रस एसिड जो है उसके साथ रिएक्शन कराओगे तो यहाँ पे नाइट्रोजन गैस निकलती है, नाइट्रोजन गैस। टू डिग्री अमीन के साथ कराओगे तो यहाँ पे येलो ऑयली लिक्विड बनता है। केवल टेस्ट के रिजल्ट ध्यान रखो और कुछ भी नहीं है। थ्री डिग्री अमीन के साथ कोई रिएक्शन नहीं होती, नो रिएक्शन। इसकी ट्रिक है नागिन। की ट्रिक क्या है? नागिन। नागिन में ना क्या है? नागिन में ना क्या है? सुनना भैया, नागिन में ना क्या है? नागिन में ना है नाइट्रस एसिड मतलब H N O two, nitrous acid मतलब एच एन ओ टू। जी क्या है? गैस। वाई क्या है? Yellow oily liquid, yellow oily liquid. और एन क्या है? नो रिएक्शन। एन क्या है? No reaction. गैस किसमें बनती है? वन डिग्री में, येलो ऑयली लिक्विड टू डिग्री में, नो रिएक्शन थ्री डिग्री में। और चौड़ में इनकी शॉर्ट ट्रिक देख लो कैसे होती होगी। ये R N S two one degree amine लिखा है, ये क्या लिखा है दोस्त? वन डिग्री अमीन लिखा है। कुछ नहीं करना तेरे को, ध्यान से देख, यहां से तेरे को दारू बनानी है, यहां से तेरे को एन टू गैस निकालनी है और यहां से तेरे को पानी निकालना है, ठीक है। तो अल्कोहल बनेगा, एन टू गैस बनेगी और पानी निकलेगा, अल्कोहल बनेगा, एन टू गैस निकलेगी और पानी बनेगा। ये शॉर्ट ट्रिक है नाइट्रस एसिड की, बात समझ में आ गई। ये टू डिग्री अमीन है, अब अपने पास एक ही एच अवेलेबल है तो हम यहां से सिर्फ पानी निकाल सकते हैं। तो क्या बनेगा? आर एन आर और यहाँ पे एन डबल बॉन्ड हो। ये तेल जैसा, पीले रंग का तेल देखा, पीले रंग का तेल बिल्कुल येलो ऑयली लिक्विड वैसा बनेगा, तेल जैसा। यह आएगा येलो ऑयली लिक्विड बनेगा। और अगर हम थ्री डिग्री अमीन की कराएंगे कोई रिएक्शन नहीं होगी क्योंकि कोई हाइड्रोजन नहीं है ही नहीं, तो पानी कैसे निकालेगा मेरे दोस्त? पानी नहीं निकाल पाएंगे ना, पानी नहीं निकाल पाएंगे, बात समझ गए। तो वन डिग्री टू डिग्री, एक में वन डिग्री, एक में टू डिग्री, एक में थ्री डिग्री, तीन टेस्ट ट्यूब है तेरे पास। तेने तीनों में H N O two, H N O two, H N O डाला, एक में से बुलबुले निकलने लगे नाइट्रोजन गैस, वो है वन डिग्री, एक में पीला पीला बन गया वो है टू डिग्री, एक में कुछ भी नहीं बना थ्री डिग्री। खत्म हो गई बात, खत्म हो गई बात, इतनी सी बात है, ठीक है।
हिंसबर्ग टेस्ट, हिंसबर्ग टेस्ट में ये जो आइटम लिखा हुआ है इसको बोलते हैं हिंसबर्ग रिएजेंट, इसको बोलते हैं हिंसबर्ग रिएजेंट। और ये क्या लिखा हुआ है? बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड, इसको क्या बोलते हैं? बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड बोलते हैं मेरे भाई, बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड कहते हैं, बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड कहते हैं मेरे भाई। सुनना, इसकी ट्रिक है हसीन, हसीन इसकी ट्रिक है। एच का मतलब क्या है? हिंसबर्ग रिएजेंट। एच का मतलब क्या है? हिंसबर्ग रिएजेंट, मतलब बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड। अब एस का मतलब क्या है? इसका मतलब है, एस का मतलब है soluble in alkali, soluble in alkali मतलब बेस में सॉल्यूबल। आई का मतलब क्या है? Insoluble in alkali, insoluble in alkali. और एन का मतलब नो रिएक्शन, एन का मतलब नो रिएक्शन। और किसके लिए करानी है? ये वन डिग्री, ये टू डिग्री और ये थ्री डिग्री। वन डिग्री वाला हिंसबर्ग रिएजेंट के साथ रिएक्शन करके अल्कली में सॉल्यूबल हो जाएगा, टू डिग्री वाला इनसॉल्यूबल हो जाएगा और थ्री डिग्री वाला रिएक्शन ही नहीं देगा। आओ जरा यहां से, अभी थोड़ी देर पहले एसिटाइलेशन किया था, एच हटाओ सी एल हटाओ, क्या बन जाएगा? R N H S double bond O double bond O P H. अब आप यहाँ पे देखो, इसके पास एसिडिक हाइड्रोजन है और ये बेस है, एसिड बेस करके कैसा हो जाएगा? सॉल्यूबल हो जाएगा। एसिड बेस करके कैसा हो जाएगा? सॉल्यूबल हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? यहां से एच हटा, यहां से सी एल हटा, यहां क्या बनेगा? R N R S double bond O double bond O P H. यहां माइनस है लेकिन यहां कोई एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है, इसलिए कैसा होगा? इनसॉल्यूबल होगा, इनसॉल्यूबल। और भैया मास है, यहाँ तो कोई एच ही नहीं है, एच निकालते थे तो यहाँ नो रिएक्शन, कोई रिएक्शन ही नहीं होगी। One degree, two degree, three degree, तीन टेस्ट ट्यूब है, पता नहीं है किसमें क्या है। एक बार अपन ने बें-, वो बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड डाला, benzene sulphonyl chloride, benzene sulphonyl chloride, तीनों में अपन ने बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड डाल दिए। अब तीनों में एनओएच बुरा करें, एनओएच डाल दिया, एनओएच डाल दिया, एनओएच डाल दिया। एक में तो सॉल्यूबल हो गया, सॉल्यूबल माल बन गया। दूसरे वाले में क्या बन रहा है? प्रिसिपिटेट बन गया, नीचे प्रिसिपिटेट सा बन गया, मटमेला सा बन गया, तो वो टू डिग्री है। और तीसरे में कोई रिएक्शन हरकत ही देखने को नहीं मिली, तो वो कैसा है? थ्री डिग्री है। तो हम हिंसबर्ग रिएजेंट से भी अलग कर सकते हैं। ये AMINES के टेस्ट थे, वेरी इंपॉर्टेंट टेस्ट। स्क्रीनशॉट ले लो भाया, ओ भाया स्क्रीनशॉट ले लो भाया, भाया बालक एवं बालिकाओं स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट बात करते हैं अब एनिलीन की। एनिलीन की इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, दूल्हा दुल्हन वाली रिएक्शन। अगर आपने हाइड्रोकार्बन चैप्टर देखा है, अल्डिहाइड कीटोन देखा है, तो उसमें मैंने आपको बताया था दूल्हा दुल्हन टाइप की रिएक्शन। आपको पता है कंसंट्रेटेड H N O three H two S O four क्या देता है? एन ओ टू प्लस दुल्हन देता है, B R two B R plus देता है, B R two B R plus दुल्हन देता है, H two S O four S O three वाली दुल्हन देता है। सुनते रहना बस ध्यान से चुपचाप। यहाँ पे आर प्लस वाली दुल्हन मिलती है, यहाँ पे आर सी ओ प्लस वाली दुल्हन मिलती है। Friedel Crafts alkylation, Friedel Crafts acylation, इतनी बार पढ़ चुके हो आप, है ना, इतनी बार चु-, पढ़ चुके हो तो छोटी छोटी चीजें याद होनी चाहिए।
अब यहाँ पे ये दूल्हा है हमारा, ये हमारा न्यूक्लियोफाइल है और NH2 का बहुत स्ट्रॉन्ग प्लस एम लगता है। बहुत स्ट्रॉन्ग प्लस एम लगने की वजह से इसकी सारी ऑर्थो पैरा पोजीशन एक्टिवेट हो जाती है, सारी एक साथ काम करने लगती है। तो यहाँ पे पॉली सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बनते हैं। लेकिन जब अपन नाइट्रेशन कराते हैं एनिलीन का, तो यहाँ प्रोडक्ट अजीब से देखने को मिलते हैं। अजीब से क्यों मिलते हैं उसका भी रीजन है। एक मिलेगा ऑर्थो, एक मिलेगा मेटा, जबकि बन ही नहीं सकता क्योंकि NH2 तो क्या है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग, लेकिन फिर भी बन रहा है, उसके पीछे कारण है, आप परेशान ना हो, बता दिया जाएगा। ऑर्थो नाइट्रो एनोली एनिलीन, मेटा और पैरा नाइट्रो एनिलीन, है ना। सुन तो, सुन तो, ये पता कितना बनता है, दो परसेंट। ये पता कितना बनता है, सैंतालीस परसेंट। कितना बनता है, फोर्टी सेवन। ये बनता है मेरे दोस्त फोर्टी सेवन परसेंट और ये बनता है fifty one percent. Oh my God, एक तो ऑर्थो इतना कम बन रहा है, दिमाग की दही हो गई है, और मेटा पता नहीं क्यों बन जा रहा है, उसका रीजन सुन लो पहले, उसका रीजन सुन लो। ये जो एनिलीन है, मीडियम कैसा है, बहुत ज्यादा एसिडिक है, फिर नाइट्रोजन ना मान रहा, अभी पढ़ा के आया हूं आपको कि ये बेस की तरह भी काम करता है। तो ये क्या करता है, ये बेस की तरह काम करता है, तो ये एन एच थ्री प्लस में बदल जाता है एसिड बेस करके। ये जो एसिड है ना, इससे एसिड बेस करके एन एच थ्री प्लस में बदल जाता है। और एन एच थ्री प्लस के बारे में आपको इतनी जानकारी होनी चाहिए कि ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, इसका स्ट्रॉन्ग माइनस आई लगता है, जिसकी वजह से मेटा डायरेक्टिंग हो जाता है। और अच्छी खासी एसिड बेस हो रही होगी, एक तरफा माहौल चल रहा होगा एसिड बेस का, तो मेटा वाला प्रोडक्ट इसलिए बन रहा है ज्यादा। ऑर्थो और पैरा में पैरा वाला और ऑर्थो वाला, अगर अपने को ऑर्थो बनाना है पैरा बनाना है तो वो भी जुगाड़ अपने पास है, उसकी टेंशन आपको नहीं लेनी है, उसके लिए अपन ने आगे जुगाड़ निकाल रखे, आप तो बस इधर सुनते रहो। अगर एनिलीन पे नाइट्रोजन करा रहे हो, ऑर्थो मेटा पैरा तीनों बनेगा, ये क्वेश्चन आ सकता है, फिर बोल रहा हूं। और मेजर बनता है पैरा, उसके बाद मेटा, फिर ऑर्थो। और ऑर्थो क्यों कम बनता है, क्योंकि यहां एसिड बेस रिएक्शन हो जाती है, ध्यान रखना, ठीक है। यही क्वेश्चन इस साल भी पूछा था और असर्शन रीजन में। बी आर टू इन पानी, B R two in carbon disulphide, सभी जगह पर आप बी आर लगा दो। मैंने आपको बोला एन एच टू इतना ज्यादा प्लस एम है, इतना ज्यादा प्लस एम है, बेंजीन में भर भर के इलेक्ट्रॉन भर देगा और ऑर्थो पैरा सभी जगह पर क्या लग जाएगा, बी आर सब्स्टिट्यूट हो जाएगा और इसका व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट आता है मेरे भाई। कैसा प्रेसिपिटेट, व्हाइट प्रेसिपिटेट। यही नहीं, इतना ज्यादा रिएक्टिव होता है हमारा एनिलीन कि वो नॉन पोलर सॉल्वेंट में भी यही हरकत कर देता है, पानी के साथ साथ कार्बन डाइसल्फाइड में भी यही प्रोडक्ट बनाता है, टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमो एनिलीन, और वहां पे भी व्हाइट प्रेसिपिटेट आता है। कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ कराएंगे, आपको पता ही है कि यहां पर एसिड बेस होगा H plus और एन एच टू प्लस, तो यहां बनेगा N H three plus H S O four minus. लेकिन जब आप इसको स्ट्रॉन्ग हीट करोगे लगभग फोर फिफ्टी थ्री से 473 केल्विन पर, लगभग चार सौ तिरपन से चार सौ तिहत्तर केल्विन पर, तो ये अंदरूनी रूप से इसमें तब्दील हो जाता है एन एच टू और एस ओ थ्री एच में। लेकिन अभी भी ये बेस है, ये एसिड है, अभी भी ये बेस है, एसिड है, तो ये आपस में इंट्रामोलिकुलर एसिड बेस रिएक्शन कर लेते हैं और ज्विटर आयन में चले जाते हैं। ज्विटर आयन क्या होता है? ज्विटर आयन होता है जब एक ही कंपाउंड में एसिड और बेस दोनों प्रेजेंट हो, सॉरी केटायन और एनायन दोनों प्रेजेंट हो, केटायन और एनायन, इसको बोलते हैं ज्विटर आयन। एक ही कंपाउंड में केटायन एनायन दोनों प्रेजेंट हो तो उसको क्या बोलते हैं मेरे दोस्त? ज्विटर आयन कहते हैं। तो कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ पहले एसिड बेस होगी, एसिड बेस हुई, उसके बाद स्ट्रॉन्ग हीट करने पर वो पैरा प्रोडक्ट बनाएगा, उसके बाद इंट्रामोलिकुलर एसिड बेस से ज्विटर आयन बन जाएगा। फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन और असाइलेशन एनिलीन नहीं देता, पता है एनिलीन ना मान रहा, भर भर के इसका ये ऐसा दूल्हा है, बहुत भरा बैठा है। ये क्या करता है, जिससे हम आर प्लस और आर सी ओ प्लस तैयार करना चाहते हैं, ये उसी दुकान को खराब कर देता है। एक्चुअल में एनिलीन करता क्या है सुनो, एनिलीन जो है ए एल एक्स थ्री के वैकेंट ऑर्बिटल में खुद ही अटैक कर देता है, खुद ही अटैक कर देता है, तो ये क्या बन जाता है N H two plus A L X three minus. लो भैया, और अगर ये बन गया तो ये कैसा है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। अब ये रिएक्शन फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन असाइलेशन नहीं देगा क्योंकि ये वीक इलेक्ट्रोफाइल होते हैं, इसलिए नो रिएक्शन। ये सब मैं हाइड्रोकार्बन में बता चुका हूं आपको माइंड मैप के अंदर, ठीक है। ये पूरी कहानी है। वहां पे ऑर्थो मेटा पैरा बनता है, यहाँ पे व्हाइट प्रेसिपिटेट चाहे वाटर के साथ चाहे कार्बन डाइसल्फाइड के साथ कंसंट्रेटेड दिया हो तो ज्विटर आयन बनेगा। क्यों कैसे बनता है वो पूरा बता दिया आपको। अब अगर आपकी इच्छा है कि एक आधी प्रोडक्ट बने, मतलब या तो पैरा वाला ही बने, पैरा नाइट्रो एनिलीन मेजर बन जाए, या फिर आपका मोनो सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बन जाए ब्रोमीन के साथ, तो वो भी जुगाड़ है। हमें इस एनिलीन के प्लस एम की ताकत को कम करना पड़ेगा। अभी बहुत ज्यादा प्लस एम हो रखा है इसका, इसकी ताकत को अगर हम कम कर दें तो हम ये संभव करा सकते हैं। और वो कैसे करेंगे आपको पता है, एसिटाइलेशन करवा देंगे, एक एच हटाएंगे और यहाँ से सी ओ सी एस थ्री से रिप्लेस करेंगे। अभी बताया ना ये तो एसिटाइलेशन करना, तो यहाँ पे बेंजीन एन एच और यहाँ बन जाएगा सी ओ सी एस थ्री। अब ये जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है ये बेंजीन के साथ भी रेजोनेंस में और इधर भी रेजोनेंस में, मोहब्बत बढ़ चुकी है, इसका प्लस एम इसके प्लस एम की तुलना में कम हो चुका है। अब ये मोनो सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बनाएगा। ये क्या बनाएगा मेरे दोस्त, मोनो सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बनाएगा। वो पॉली बनाता था।
प्लस एम उतना नहीं रहा जितना उसका था, प्लस एम इसका कितना था, बहुत ज्यादा था, इसलिए पॉली बनाता था, इसका प्लस एम कम हो गया। अब जब आप बी आर टू को इथेनोइक एसिड में लोगे ना मेरा दोस्त, बी आर टू को इथेनोइक एसिड में लोगे तो यहाँ क्या बनेगा, यहाँ बनेगा N H C O C H three. अब ऑर्थो पे बी आर जोड़ सकता है पैरा पे, लेकिन ऑर्थो पे अगर आपने बी आर जोड़ दिया, बी आर भी बल्कि और ये भी बल्कि, बल्कि बल्कि भयंकर रिपल्सन, मोटे मोटे भयंकर रिपल्सन, हमें क्या करना पड़ेगा, इसको पैरा पे, ये आपका मेजर बनेगा। अभी लेकिन एनिलीन नहीं बना, अभी एनिलीन नहीं बना, एन एच टू थोड़ी ना है। अब इसका हम कर देंगे हाइड्रोलिसिस बाबा, इसका क्या कर देंगे, हाइड्रोलिसिस कर देंगे। हाइड्रोलिसिस कैसे करेंगे, पानी से बॉन्ड को तोड़ेंगे, यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, तो यहाँ एच आ जाएगा, यहाँ ओ एच आ जाएगा। अब आपको दिख गया होगा कि यहाँ पर एन एच टू और यहाँ बी आर, तो ऐसे करके आप पैरा वाला प्रोडक्ट, मोनो सब्स्टिट्यूटेड पैरा वाला प्रोडक्ट मेजर बना सकते हो। कैसे, पहले एनिलीन का एसिटाइलेशन कराओ जिससे उसकी प्लस एम वाली पावर कम हो, उसके बाद आप ब्रोमिनेशन कराओ। ऑर्थो वाला क्यों नहीं बनेगा, क्योंकि रिपल्सन आ रहा था, और उसके बाद हाइड्रोलिसिस करो। पहले हाइड्रोलिसिस मत कर देना, पहले हाइड्रोलिसिस कर दोगे तो फिर ये जो एसिटाइलेशन किया उसका नुकसान हो गया ना भाई, वो वापस एनिलीन बन गया, समझ रहे हो। इसी तरह से आप नाइट्रेशन में भी मोनो वाला प्रोडक्ट मेजर बना सकते हो, और वो भी पैरा वाला। कैसे, पहले तो आपका ये बन जाएगा, देखो यही आइटम बन जाएगा ना, यही आइटम बन जाएगा। देखो कैसे, इसको कॉपी इसको पेस्ट करो, ये बनेगा। क्यों, बस यहाँ पे बी आर के जगह एनओ टू लगा दो। चीटिंग करता है ये मास्टर, चीटिंग करता है, कॉपी पेस्ट कर रहा है, क्या कर रहा है, कॉपी पेस्ट कर रहा है, एनओ टू बन गया। उसके बाद, इसके बाद, इसके बाद इसका हाइड्रोलिसिस कर दो ना बाबा, इसका हाइड्रोलिसिस करोगे तो ओ माय गॉड, ये यहाँ से कॉपी पेस्ट हो सकता है, हमने कर भी दिया, ये मेजर बन जाएगा। बस इस बी आर की जगह पर आपको मेरे दोस्त एन ओ टू लगाना है, तो ये पैरा वाला मेजर बन जाएगा हाइड्रोलिसिस होकर, समझ रहे हो। अगर आपने एसिटाइलेशन नहीं किया तो तीनों बनेंगे दो इक्यावन सैंतालीस, ये परसेंटेज आपको याद करनी है, रटनी है। दो इक्यावन सैंतालीस, सैंतालीस वाला क्यों आता है, क्योंकि वो एनिलीनियम आयन में कन्वर्ट हो जाता है। ये क्या है, anilinium ion, anilinium ion, anilinium ion बोलते हैं इसको, एनिलीनियम आयन में कन्वर्ट हो जाता है, जिसकी वजह से स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, इस वजह से मेटा प्रोडक्ट बनता है, ठीक है। ब्रोमिनेशन पॉलीसब्स्टिट्यूटेड है, सल्फोनेशन में मैंने आपको बता दिया क्या होगा। फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन असाइलेशन नहीं होती क्योंकि दूल्हा भरा बैठा है, वो दुल्हन को सजाने वाली पे अटैक कर देता है, मतलब समझ लो ना, एल्यूमिनियम के वैकेंट ऑर्बिटल में अटैक कर देता है, ठीक है। और ऐसा करने से स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप बन जाता है जो कि फर्दर रिएक्शन नहीं कर सकता, है ना, फर्दर रिएक्शन नहीं कर सकता। और अगर आपको मोनो सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बनाना है तो आपको पहले एसिटाइलेशन कराना पड़ेगा, ये जुगाड़ बनाना पड़ेगा जिससे कि प्लस एम ताकत कम हो जाए और फिर आप पेरा वाला मेजर बना पाओगे, क्योंकि ऑर्थो वाले में तो रिपल्सन है। मेरे हिसाब से बात क्लियर होगी। ये पूरा इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का माइंड मैप टाइप का हो गया आपका।
आगे चलते हैं मेरे दोस्त, नेक्स्ट देखते हैं method of preparation of benzene diazonium salt. यहां से एनिलीन की या बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट की न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन आएगी, जिससे हम बहुत सारे चीजें बना सकते हैं। आओ यहां पर आप क्या ले सकते हो, NaNO2 प्लस HCl ले सकते हो, या फिर आप HNO2 ले सकते हो। जीरो से पांच डिग्री सेल्सियस। ध्यान रहे टेम्परेचर इंपॉर्टेंट है, ध्यान रहे टेम्परेचर इंपॉर्टेंट है। ये भी इस साल पूछा हुआ सवाल है, ये भी इस साल पूछा हुआ सवाल है। यहां पर क्या बन जाता है, यहां बन जाता है बेंजीन डाइएजोनियम सॉल्ट। क्या बन जाता है, बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट। और ये बना जो बीडीएस, बीडीएस मतलब बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट, ये होता है stable due to resonance, stable due to resonance, partial double bond character, partial double bond character आ जाते हैं। ध्यान से सुन मेरे दोस्त, ध्यान से सुन। यहां पर ये पाई सिग्मा पाई का रेजोनेंस हो सकता है, तो इस नाइट्रोजन और इस कार्बन के बीच में पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आएंगे, तो यहां से ये सेफ हो जाएगा, वरना N2 दुनिया का सबसे अच्छा लिविंग ग्रुप है, तुरंत निकलना चाहता है। समझ गए बात को? अभी नाइट्रस एसिड टेस्ट किया था ना, वहां पे N2 तो निकलता था गैस के रूप में, लेकिन ये सेफ हो जाता है सिर्फ बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट में, और वो भी कब तक, जीरो से पांच डिग्री। इससे ऊपर टेम्परेचर दिया तो वो पाई बॉन्ड टूट जाएगा जो पार्शियल डबल बॉन्ड वाला है, ठीक है। NaNO2 HCl और HNO2 भी इन सिटू हाथों हाथ प्रिपेयर करा हुआ, NaNO2 और HCl से बनेगा। Na पे प्लस है, NO2 पे माइनस है, H पे प्लस है, Cl पे माइनस है, प्लस को माइनस से, माइनस को प्लस से, NaCl और HNO2 बन जाएगा, और HNO2 फिर अपना आगे का काम दिखा देगा, HNO2 फिर अपना आगे का काम दिखा देगा। मैकेनिज्म कोई नहीं पूछ रहा आपसे, सीधे NH2 की जगह N2 आ जाएगा, NaNO2 HCl या नाइट्रस एसिड से। नानो टू हकल, ये क्या है, नानो टू हकल, नानो टू हकल से। अब बेंजीन डाइजोनियम की न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, यहां से बहुत सारी रिएक्शन निकलती है बेटा, बहुत सारी रिएक्शन। तो बेंजीन डाइजोनियम की न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन बता रहा हूं, सुनना ध्यान से। यहां पर आपका क्या प्रोडक्ट बनेगा, यहां आपका प्रोडक्ट बनता है, इस N2 की जगह पर न्यूक्लियोफाइल लग जाता है। ऐसा क्यों होता है, उसका रीजन देख लो, उसका रीजन देख लो। यहां से ये गोला हटाओ और ध्यान से सुनना मेरी बात, ध्यान से सुनना। नहीं, इससे पहले इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन थी, वहां इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता था, मतलब दुल्हन हमारी इलेक्ट्रोफाइल थी, तो इलेक्ट्रोफाइल दुल्हन थी, लेकिन दुल्हन भिखारी थी, इलेक्ट्रोफाइल में मतलब इलेक्ट्रॉन नहीं है। लेकिन अब की बार जो दुल्हन है वो दहेज लेके आई है, ये हमारी दुल्हन है और ये दहेज लेके आई है, इलेक्ट्रॉन संग में लाई है, इलेक्ट्रॉन संग में लाई है, तो ये न्यूक्लियोफाइल यहां अटैक करेगा जहां N2 लगा है, ये पाई बॉन्ड ब्रेक करेगा, और अगर ये पाई बॉन्ड ब्रेक करेगा तो यहां सिचुएशन कुछ ऐसी बनेगी, पाई पाई N2 प्लस और यहाँ न्यूक्लियोफाइल और ये माइनस, ये स्लो स्टेप होगा, यही आरडीएस होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर बेंजीन ने एरोमेटिसिटी लूज कर दी है, एरोमेटिसिटी लूज। इसके बाद ये स्टेप चलेगा, क्यों चलेगा? क्योंकि माइनस एरोमेटिसिटी रिगेन कराएगा, और ज्यादा बढ़िया N2 लिविंग ग्रुप है, N2 यहां से निकल जाएगा, N2 की जगह पर न्यूक्लियोफाइल सब्स्टिट्यूट हो जाएगा। बस हम, हमें न्यूक्लियोफाइल बदलने हैं। जैसे अपन ने इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन पढ़ा, वहां पे इलेक्ट्रोफाइल बदले, NO2 plus, Br plus, R plus, RCO plus, SO3, वो सब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन थी। अब अपन न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देख रहे हैं। तो ये बेंजीन डाइजोनियम से न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ये फास्ट रिएक्शन है क्योंकि एरोमेटिसिटी रीगेन हो रही है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से। आइए, बहुत इंपॉर्टेंट, ये है आपका बेंजीन डाइजोनियम, पीएच मतलब फिनाइल और N2 plus benzene diazonium. इसकी रिएक्शन हम किस किस से करा सकते हैं, बहुत ध्यान से देखना। इसकी रिएक्शन हम करा सकते हैं Cu2Cl2 HCl heat के साथ, Cu2Br2 HBr heat के साथ, सुनते रहना बड़ा, CuCN HCN के साथ हीट के साथ HCN, HCN बोल रहा हूं, बोल रहा हूं सुनना। कॉपर HCl heat के साथ, कॉपर HBr heat के साथ, KI heat के साथ और HBF4, HBF4, HBF4। एक बार तो इसको सिंपल हीट करेंगे, एक बार इसको Na नानो टू के साथ हीट करेंगे, NaNO2 के साथ हीट करेंगे। फिर ये एनिलीन डाल रखा है एसिडिक मीडियम में और बेसिक मीडियम में फिनॉल डाल रखा है। अभी सुनना, अभी आएगा, उससे भी काम आएगा अपने वो। फिर एस, एच टू ओ हीट के साथ, एच टू ओ हीट के साथ, और ये क्या कर रहे हैं H three P O two heat के साथ और इथेनॉल हीट के साथ, ये सब रिएक्शन है। अब सुनो प्रोडक्ट क्या बनेंगे। यहां से जो अपनी दुल्हन आती है वो C L minus, B R minus, C N minus, और यहाँ से सी एल माइनस, यहाँ से बी आर माइनस दुल्हन है, यहाँ से आई माइनस दुल्हन है, ठीक है। अभी इतना करते हैं, यहाँ से क्या बनेगा क्लोरोबेंजीन, यहाँ से क्या बनेगा ब्रोमोबेंजीन, यहाँ से क्या बनेगा बेंजोनाइट्राइल, और यहाँ से क्या बनेगा क्लोरोबेंजीन, यहाँ से क्या बनेगा ब्रोमोबेंजीन, यहाँ से क्या बनेगा आयोडोबेंजीन। यहाँ से एफ माइनस दुल्हन तो है, लेकिन उससे पहले ये बनता है P H N two plus, N two plus, B F four minus, जो कि रूम टेम्परेचर पे स्टेबल होता है। बेंजीन डाइजोनियम का फ्लोरोबोरेट सॉल्ट जो रूम टेम्परेचर पे स्टेबल होता है, लेकिन अगर आप हीट करोगे तो ये आपको फ्लोरोबेंजीन दे देगा, ये आपको फ्लोरोबेंजीन दे देगा। इसी तरह से यहां पर भी पहले क्या बनेगा P H N two plus B F four minus, और ये आप एन ओ एन ओ टू के साथ हीट करोगे तो N A plus N O two minus, ये आपको नाइट्रोबेंजीन दे देगा, ठीक है। एच टू ओ के साथ हीट करोगे तो ये आपको फिनॉल बना के दे देगा। और अगर H three P O two ethanol के साथ हीट करोगे तो यहां से बनता है benzene plus H three P O three, और यहां से बनता है benzene plus ethanal, C H three C H O, यहां से इथेनल बनता है। बात सुनते रहना मेरे दोस्त, बात सुनते रहना।
और यहां से क्या बनता है, यहां से बनता है benzene N double bond N, और यहां से ये पूरा फिनॉल, और ये का यही कॉपी पेस्ट कर रहा हूं यहां पर, बस यहां पर OH की जगह क्या आ जाता है, NH2 आ जाता है मेरे दोस्त, OH की जगह NH2। इसका कलर होता है येलो कलर और इसका कलर होता है ऑरेंज कलर। इसका ऑरेंज डाई होती है ये ऑरेंज एजो डाई, और ये येलो एजो डाई होती है, ये येलो एजो डाई है और ये ऑरेंज एजो डाई है। बेसिकली ये जो पैरा पोजीशन पे हाइड्रोजन है ना, वो इस N2 के द्वारा, यहाँ पे ये N2 इस पैरा पोजीशन पे अटैक कर लेता है, ये N2 इस पैरा पोजीशन पे और इस पैरा पोजीशन पे अटैक करके कपलिंग रिएक्शन कर लेता है, कपलिंग रिएक्शन। अब नाम देखो, ये तीन रिएक्शन है आपकी सैंडमेयर। देखो अपन ने मैकेनिज्म पहले ही देख लिया, वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन वाला, ये वाला मैकेनिज्म देख रहे हो ना, ये वाला मैकेनिज्म हम देख चुके हैं, बस इसी के माध्यम से सॉल्व कर रहे हैं। ये आपकी सैंडमेयर रिएक्शन है, आपकी सैंडमेयर रिएक्शन है। ये आपकी कौन सी रिएक्शन है, गाटरमान रिएक्शन, इसको बोलते हैं गाटरमान, नेम रिएक्शन सही है, गाटरमान रिएक्शन। ये आपकी सिज्जी रिएक्शन है, सिज्जीज रिएक्शन, सिज्जीज रिएक्शन। और ये है आपकी बाल शिमान रिएक्शन, बाल्ज शिमान रिएक्शन। एक बार अपन ने बेंजीन डाइजोनियम बता लिया, बस अब तो क्या है न्यूक्लियोफाइल डालना है। ये बाल शिमान रिएक्शन है। और ये दोनों आपकी कौन सी रिएक्शन है, ये है आपकी कपलिंग रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन है, कपलिंग रिएक्शन, कपलिंग रिएक्शन। भाई ये OH है ना, प्लस एम लगाएगा, ऑर्थोपेरा एक्टिवेट हो जाएगी, लेकिन ऑर्थो पे क्यों नहीं जोड़ेंगे, बड़ा ग्रुप है, यहाँ इस जगह पे जोड़ता, इस इसके OH को यहाँ, ये पूरे ग्रुप को यहाँ जोड़ता तो रिपल्शन आता, लेकिन पैरा पे जोड़ा तो रिपल्शन कम है, इतनी सी बात है, ठीक है ना, इसीलिए पैरा से जोड़ा यहाँ पर और यहाँ पर, ये दोनों कपलिंग है। और ये वाली दोनों, ये वाली जो दोनों है, ये वाली जो दोनों है ना, ये वाली जो दोनों है, ये आपकी रेडॉक्स रिएक्शन है, रेडॉक्स रिएक्शन। देखो ना, बेंजीन डाइजोनियम पे H लग के बेंजीन बन गया, बेंजीन बन गया, H3PO2 से H3PO3 बन गया, इथेनॉल से इथेनॉल बन गया, इथेनॉल का तो ऑक्सीडेशन, इसका रिडक्शन, H3PO2 का ऑक्सीडेशन और इसका रिडक्शन, ये रेडॉक्स रिएक्शन है। ये पूरा आपका बेंजीन डाइजोनियम है, ये पूरा आपका बेंजीन डाइजोनियम है मेरे दोस्त, ये पूरा आपका बेंजीन डाइजोनियम है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया मेरे दोस्त स्क्रीनशॉट ले लिया क्या, ले लिया क्या मेरे दोस्त, स्क्रीनशॉट ले लिया क्या? तो ये आपका पूरा का पूरा amines चैप्टर खत्म हो गया है। मेरे हिसाब से आपको समझ में आएगा। दो ही चीजें देखो, एनिलीन में तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है और एक न्यूक्लियोफिलिक। एनिलीन के साथ पंगा क्या है, वो पॉली सब्स्टिट्यूटेड बनाता है, मोनो बनाना है एसिटाइलेशन कराओ फिर मोनो बनाओ, बात समझ में आ गई। ये पूरा का पूरा आपका क्या था, amines वाला चैप्टर था, ठीक है। और ठंड बहुत हो रही है तो आपको थोड़ा ठंड से बचने का इलाज बता देता हूँ, ठीक है ना। आपको क्या करना है, 50 ग्राम मुलेठी लेनी है और 10 ग्राम काली मिर्ची लेनी है और थोड़ी सी हल्दी लेनी है और गाय का घी लेना है, है ना, गाय का घी लेना है और जहां रखा है वहीं रखे रहने दो, रजाई से बाहर मत निकलो, बस यही बचने का इलाज है।
रजाई से बाहर मत निकलना, ये सब जहाँ पड़ा वही पड़े रहने दो, ठीक है। धन्यवाद भाई, धन्यवाद।